So, Hello all my dear CA Inter and Final Students जिन्होंने November 2023 का attempt दिया था उन लोगों के लिए एक good news है जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो आप लोगों के लिए यहाँ पे ICAI ने notification रिलीस कर दिया है चार तरिक को चार जनवरी को आप लोगों का जो notification है वो आ चुका है regarding your result date So, आपके CCM of ICAI धीरच खिंडेलवाल जी ने Twitter पे यह post डाली थी जहाँ पे आप लोगों को notify किया गया था कि आप लोगों का जो CA Intermediate और Final का result है वो आने वाला है आप लोगों का 9th of January 2024 को तो जैसा कि आप लोगों यहाँ पे पूरा notice देख सकते हो कि यहाँ पे clearly लिखा हुआ है कि आप लोगों का जो result है वो 9th of January यानि कि Tuesday को release किया जा सकता है due to some technical issues अगर problem होती है तो 10 तारिक हो सकती है बट 9 या 10 को finally आप लोगों का जो result है वो डिकलर हो जाएगा main बात मैं आपको बता दूँँ आप लोगों का जो result है वो लोर नंबर और registration नंबर के through ही access कर सकते हो otherwise आप लोग अपना जो result है वो नहीं check कर पाओगे ये थी बात आप लोगों के notice करेगा अब मैं बता दूँँ आप लोगों को कोई इस बार जो passing percentage है वो बहुत कम रखा गया है media sources के according ये बता जा रहा है कि इस बार c.a.sureure जो है minimum से minimum number को number of students को pass करने वाली है क्योंकि number of students जितने appear हुए थे इस बार वो unexpected था जिस वज़े से ICAI को अपने passing percentage में ग्रावट करनी पड़ी है which means आप लोगों का जो passing percentage result है वो थोड़ा कम जा सकता है तो be ready for that keep calm keep questions and आप लोगों का जो result है उसके regarding अगर आपको कोई भी doubt हो तो मेरे को comment box में भी comment out कर सकते हो मैं आपको उसका reply कर दूँगा तो for that today this is it now I will meet you on the 9th of January जब result आपका declare होएगा तो thank you guys all the best and यार में को बता है आप लोग पास जरूर होगे thank you thank you guys